हेलो दोस्तों विल्कम बैक टू माई चैनल दोस्तों रेड्मी नोट टेन लाइड डिवाइस में रेड्मी के तरफ से एक न्यू सॉफ़वेर अपडेट को इंडिया के अंदर ओफीसली रॉल आट करना स्टार्ट कर दिया गया है तो आज के इस विडियो में हम जानेंगे कि इस न्यू अफडेट का वर्जन और साइज क्या देखने को मिला है और इस ने अफडेट के बाद रेड्मी नोट टेन लाइड डिवाइस में क्या कुछ ने फीचर्स को आप पे प्रोवाइड किया गया है साथ इस अफडेट को आप लोग अपने डिवाइस में कैसे इस्टॉल करोगे तो अवरोल इन सभी के बारे में आगे वीडियो में डीटेल में बताने वाला हूँ तो जानने के लिए वीडियो में अटक बने रहे हैं दोस्तो Redmi Note 10 Lite डिवाइस में Redmi के तरफ से MIUI 12.5.10.0 का न्यू वर्जन को इंडिया के अंदर ओफिसली प्रोवाइड किया गया है और इस अफडेट का साइज आपको 537 MB देखने को मिलेगा और ये अफडेट काफी जदे इंपोर्टेंट है Redmi Note 10 Lite डिवाइस के यूजर्स के लिए क्योंकि इस अफडेट के बाद उनकी डिवाइस में काफी कुछ नए फीचर्स और इंप्रोव्मेंट्स यहाँ पे किये गए है दोस्तो आप लोग जैसे ही अपने डिवाइस में इस नए अफडेट को इंस्टॉल करोगे तो यहाँ पे सबसे पहलो तो आपके डिवाइस में सिक्वेरिटी में अगस्त के मन्त का निव सिक्वेरिटी पैच यहाँ पे देखने को मिल जाएगा जो की काफी ज़धा बढ़िया बात है Redmi Note 10 Lite डिवाइस के यूजर्स के लिए इसके एलाओ दोस्तो इंक्रीज सिस्टम सिक्वेरिटी तो सिस्टम के सिक्वेरिटी को इस ने अफडेट के बाद और बी ज़धा इंप्रूफ किया गया है साथी system में optimize system performance तो दोस्तो इस MIUI 12.5.10.0 Android 11 update को install करने के बाद आपके device के performance को और भी ज़्यादा increase किया गया है तो daily task में multitasking में और भी ज़्यादा smooth experience यहाँ पर देखने को मिलेगा साथी दोस्तो Redmi Note 10 Lite users में से काफी सरी users के device में battery drain का issue देखने को मिल रहा था और अभी भी देखने को मिल रहा है तो finally MIUI 12.5.10.0 update के बाद आपके device के battery drain issue को यहाँ पर fix किया गया है इसके अलाओ दोस्तो यहाँ पर इस new update के बाद gaming section में भी optimized किया गया है तो यहाँ पर gaming में पहले के comparison में अब और भी ज़्यादे smooth experience यहाँ पर देखने को मिलेगा तो दोस्तो Redmi Note 10 Lite device में आपको यह सारे features and improvements Redmi के तरफ से officially provide किये गया थे जो कि मैं आपके साथ इस video में share कर दिया हूँ दोस्तो इस new update को install करने के लिए simply आपको अपने device के setting solution में चले जाना है फिर software update में चले जाना है फिर about phone में चले जाना है and last में आपको वहाँ पे version check out कर लेना है वहाँ पर आपको MIUI 12.5.10.0 का new version वहाँ पे देखने को मिल जाएगा and simply आपको इस new update को अपने device में install कर लेना है और अगर आपके device में ये new update सो नहीं हो रहा है तो आप थोड़ा सा वेट कीजिएगा 7 days के अंदर अंदर आपको ये new update आपके device में देखने को मिल जाएगा तो दोस्तो बस यही सभी latest update सामने निकल के आई थी जो कि मैं आपके साथ इस वीडियो में share कर दिया हूँ and ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी अच्छी लगी तो एक like जो रूर करें चैनल मने हो तो चैनल को subscribe कर ले बाकि दोस्तो आप चाहे तो मुझे Twitter और Instagram दोनों में ही follow कर सकतो description को link देखने को मिल जाएगा बाकि मैं मिलता आप से किसी और वीडियो में तब तक के लिए जैहीन वन्दे मातरम